प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका Mission Shikshan Samvad द्वारा आयोजित पढ़ाई से प्रतियोगिता तक की ऑनलाइन कक्षा में। विज्ञान जूनियर स्तर और आज का हमारा प्रकरण है श्वसन। तो बच्चों, जीवन जीने के लिए सांसों का लेना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए हम सांस लेते हैं। बच्चों, आपको तो पता ही है कि सांस लेते समय हम वातावरण से ऑक्सीजन को लेते हैं और सांस छोड़ते समय कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालते हैं। तो बच्चों, श्वसन की प्रक्रिया को और विस्तृत रूप से जानने के लिए आइए आगे पढ़ते हैं। बच्चों, वातावरण की ऑक्सीजन युक्त वायु को नाक से फेफड़ों तक पहुंचाने की क्रिया को अंतःश्वसन यानी कि इंस्पिरेशन कहते हैं। इसके विपरीत फेफड़ों की कार्बन डाइऑक्साइड युक्त वायु को नाक द्वारा शरीर से बाहर निकालने की क्रिया को उच्छ्वसन यानी कि एक्सपायरेशन कहते हैं। अतः श्वसन एवं उच्छ्वसन की क्रिया को संयुक्त रूप से श्वासोच्छ्वास यानी कि ब्रीदिंग कहलाती है। अतः श्वसन द्वारा ली गई ऑक्सीजन रक्त के माध्यम से प्रत्येक जीवित कोशिका में पहुंचकर उसमें उपस्थित भोज्य पदार्थ को विखंडित करती है, जिसके परिणाम स्वरूप ऊर्जा बनने के साथ साथ कार्बन डाइऑक्साइड बनती है और जो उच्छ्वसन के द्वारा शरीर से बाहर निकलती है। यह संपूर्ण प्रक्रिया ही श्वसन है। बच्चों, क्या आप जानते हैं कि एक मिनट में हम कितनी बार सांस लेते और छोड़ते हैं? तो बच्चों, जिस दर से मनुष्य एक मिनट में सांस लेता एवं छोड़ता है उस दर को श्वसन दर कहते हैं। सामान्य स्थिति में व्यक्ति औसतन एक मिनट में पंद्रह से अट्ठारह बार सांस लेता एवं छोड़ता है। तो बच्चों, जरा आप भी इसी दर से कैलकुलेट करो कि हम एक दिन में कितनी बार सांस लेते और छोड़ते हैं। तो बच्चों, आपने देखा ना कि सांस लेने पर हमें भोजन के विखंडन से ऊर्जा भी प्राप्त होती है। चलिए अब आगे हम जानेंगे मानव के श्वसन तंत्र के बारे में। बच्चों, मानव के श्वसन तंत्र में निम्नलिखित अंग होते हैं, जैसे कि नासा द्वार, नासा गुहा, ग्रसनी, श्वास नली, फेफड़े। अब हम एक एक करके इन अंगों के बारे में जानेंगे, जैसे कि नासा द्वार।
नासिका के अगले वाले उभरे भाग के इधर उधर दो अंडाकार बाह्य नासा छिद्र होते हैं, जिन्हें नासा द्वार कहते हैं। अब हम जानते हैं नासा गुहा के बारे में। नासिका की गुहा को नासा गुहा कहते हैं। नासा गुहा की दीवार पर छोटे छोटे महीन बाल एवं श्लेष्म ग्रंथियां होती हैं, जिसमें से श्लेष्म नामक चिपचिपा पदार्थ स्रावित होता है। अब हम जानेंगे ग्रसनी के बारे में। नासा गुहा के पीछे की ओर एक नलीनुमा संरचना में खुलती है, जिसे ग्रसनी कहते हैं। श्वास नली। श्वास नली नलिका जैसी संरचना होती है, जो दो शाखाओं में बट जाती है, जिन्हें हम श्वसनियाँ कहते हैं। प्रत्येक श्वसनी अपनी अपनी ओर के फेफड़े में खुलती है। श्वास नली की बाहरी सतह पर सी की आकृति के छल्ले जैसी संरचनाएं होती हैं। ये श्वास नली एवं श्वसनियों को आपस में चिपकने से रोकती हैं, जिससे इनमें वायु स्वतंत्रता पूर्वक आ जा सके। बच्चों, आप जानते हैं मुख्य अंग फेफड़े के बारे में। फेफड़े शंकु के आकार की रचना है। वृक्ष गुहा में हृदय के दाईं एवं बाईं ओर फेफड़े होते हैं। श्वसनियाँ फेफड़ों के भीतर महीन महीन असंख्य वायु कूपिकाओं में खुलती है। ये वायु कूपिकाएं ही वे स्थान हैं जहां ऑक्सीजन एवं कार्बन डाइऑक्साइड गैस का आदान प्रदान होता है। तो बच्चों, आप लोगों ने आज जाना श्वसन की क्रिया प्रक्रिया एवं मानव के श्वसन तंत्र के बारे में। तो बच्चों, अब आप इस कार्यपत्रक को ध्यान से पढ़ें और इसी का अभ्यास करें। धन्यवाद।